दोस्तों, Net Gyaan चैनल में आपका स्वागत है। कृपया Net Gyaan चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आने वाले वीडियो और पहले वाले वीडियो आप देख सकेंगे। आज मैं आपको Wash Basin फिक्सिंग के टाइम क्या प्रॉब्लम आ सकते हैं और उसको कैसे Solve किया जा सकता है उसके बारे में बता रहा हूँ। मेरे घर में अठारह बाई बारह का एक Wash Basin है, उसका कॉर्नर थोड़ा डैमेज हुआ, इसके लिए मैंने नया Wash Basin लाया। पहला Wash Basin नॉर्मल चार इंची स्क्रू से फिक्स किया था। वह स्क्रू रस्ट होते हैं और उससे ही Wash Basin डैमेज हो जाता है, बहुत अनसेफ भी होता है। ये अठारह बाई बारह का Wash Basin है, वाइट कलर का। उसके साथ में मैंने स्टेनलेस स्टील का Wash Basin bolt fixing kit लाया। इस किट में साढ़े चार इंच लंबाई का तीन बाई आठ इंच का दो बोल्ट आता है, दो नट आता है, दो वॉशर आता है, दो पीवीसी कैप आता है और दो पीवीसी ग्रिप आता है। Wash Basin का हाइट और लेवल फिक्स किया, होल का पोजीशन मार्क किया। Wash Basin फिक्सिंग का प्रोसेस बहुत आसान है। पहले ड्रिल मशीन से होल ड्रिल करने का, उसमें फिर प्लास्टिक स्लीव डालने का और उस प्लास्टिक स्लीव में बेसिन बोल्ट डाल के पाना से बोल्ट फिक्स करने का और फिर वॉशर और नट लगाने का। पहले Wash Basin का होल का पोजीशन अलग था, इसके लिए नया पोजीशन लिया और जब भी हम लोग ड्रिल किया तो अंदर का जीआई कंसील डैमेज हुआ और पूरा लीकेज हुआ। फिर मेन कॉक बंद करके लंबाई में छः इंची और चौड़ाई में लगभग दो इंची का पोर्शन क्लियर कर दिया, GI Pipe ओपन कर दिया और ड्राई होने के बाद में उसमें कारपेज लगाया। ए और बी पार्ट इक्वल मिक्स करके उसके ऊपर लगाया और फिर उसके ऊपर सीमेंट और रेती का एक बाई एक का प्रोपोर्शन में थोड़ा पानी डाल के रेती माल बनाया और GI Pipe के ऊपर होल भर दिया। फिर सात दिन उसको वैसा ही रखा, उसको तराई किया और फिर जब भी पूरा लीकेज बंद हुआ, ऐसा कंफर्म हुआ, तो फिर वापस दोनों होल ड्रिल करके Wash Basin फिक्स कर दिया, पाइप का कनेक्शन किया, वेस्ट पाइप और कपलिंग कनेक्ट किया और नल भी फिक्स किया। रिपेयरिंग काम में जब भी ड्रिल करते हैं तभी एक कंसील लाइन का बहुत ध्यान रखना पड़ता है, कभी गलती से भी ड्रिल हुआ तो बहुत प्रॉब्लम आ सकता है। कृपया वीडियो को पसंद आया तो लाइक करो, कुछ कमेंट है तो कमेंट भी करो और सब्सक्राइब करो ताकि आने वाले वीडियो भी आप देख सकेंगे और पहले वाले वीडियो भी देख सकेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।